Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. So कैसे हो आप सब? आई होप आप सब बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे। सो गाइज़, ऐसे बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जो अपने घर पर ही फेस ब्लीच यूज़ करते होंगे। इवन मैं भी अपने घर पर ही यूज़ करती हूँ। तो कुछ लोग तो कुछ लोगों का तो होता है कि हाँ उनकी एक फेवरेट ब्लीच होती है कि उन्हें यही वाली करनी होती है, यही वाली पसंद होती है। बट कुछ लोग कंफ्यूज होते हैं मेरी तरह कि एग्जैक्टली हम कौन सी फेस ब्लीच यूज़ करें जो हमारी स्किन के लिए अच्छी भी हो, ज़्यादा हार्मफुल भी ना हो और नेचुरल सा काफ़ी अच्छा सा ग्लो भी प्रोवाइड करे। तो आज मैं आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ fem bleach के दो वेरिएंट का डिफरेंस आज मैं आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ। वैसे तो मार्केट में फेम की बहुत सारी सी ब्लीच आती हैं, बट आज जो मैं आपके साथ में वीडियो शेयर करने वाली हूँ, मतलब आज जो मैं आपके साथ में डिफरेंस शेयर करने वाली हूँ वो फेम की ये gold 24 carat gold dust bleach का और फेम की ट्वेंटी और दूसरा है फेम की turmeric and milk soft glow bleach cream का डिफरेंस शेयर करने वाली हूँ। और अगर आप भी जानना चाहते हैं कि इन दोनों ही वेरिएंट में से कौन सी कौन सी वाली ब्लीच ज़्यादा बेस्ट है तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर वॉच कीजिएगा। सो now अब हम अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं क्योंकि इंट्रो बहुत ही ज़्यादा लंबा हो रहा है एंड अब मुझे समझ भी नहीं आ रहा है कि मैं अपने इंट्रो में और क्या बोलूँ। सो चलो स्टार्ट करते हैं हम अपने वीडियो को। तो सबसे पहले मेरे पास में है ये फेम की, हाँ जी, सो सबसे पहले मेरे पास में है ये फेम की क्रीम ब्लीच। यहाँ इसकी पैकेजिंग की बात करूँ तो ये कुछ इस तरह की गोल्डन पैकेजिंग में आपको मिलता है बिकॉज इसमें 24 कैरेट गोल्ड डस्ट है। सो, इसलिए भी ये आपको एक गोल्डन पैकेजिंग में मिलता है जिससे कि आपको लगे कि तो यहाँ पे इसके अदर साइड पे लिखा हुआ है कि ये आपको फाइव ग्लो प्रोवाइड करेगा इन 15 मिनट, मतलब आपकी स्किन टोन को इवन करेगा, आपकी स्किन को ग्लोइंग बनाएगा, स्किन को ब्राइट कलर करेगा और कॉम्प्लेक्शन को क्लियर करेगा और साथ साथ हमारी स्किन को नरिश भी करेगा। आ, इसके प्राइस की अगर मैं बात करूँ तो सिक्सटी फाइव रुपीज़ के एम आर पी के साथ में आपको ट्वेंटी फोर ग्राम्स का ये प्रोडक्ट मिलेगा और इसमें एक्टिवेटर आपको थ्री ग्राम का मिलेगा, जो क्रीम है वो ट्वेंटी वन ग्राम्स की मिलेगी। के साथ में मतलब इस ट्वेंटी फोर ग्राम्स के पैक के साथ में आप इसको थ्री टाइम यूज़ कर सकते हो। बाद में नेक्स्ट जो आ, मतलब हमारी जो फेम की दूसरी ब्लीच है वो है ये turmeric and milk soft glow bleach. और यहाँ पे भी ये लिखा हुआ है, इसके भी फाइव बेनिफिट्स यहाँ पे लिखे हुए हैं कि ये हमारे स्किन को रेडिएंट करेगा, हमारे कलर को क्लियर करेगा, मतलब क्लियर कॉम्प्लेक्शन। उसके बाद में हमारी स्किन की जो भी डेड सेल्स हैं वो रिमूव करता है। और यहाँ पे लिखा है सन टैन रिमूवल, तो ये काफ़ी अच्छे से सन टैन को रिमूव करता है और हमारे स्किन को ग्लोइंग बनाता है। इसकी अगर मैं प्राइस की बात करूँ तो इसका जो प्राइस है वो है फिफ्टी सेवन रुपीज़ और इसका भी नेट वेट ट्वेंटी फोर ग्राम है। इसमें आपको ट्वेंटी वन ग्राम की ब्लीच मिलेगी और साथ में थ्री ग्राम का एक्टिवेटर मिलेगा। इसको भी आप थ्री टाइम्स यूज़ कर सकते हो।
दोनों ही जो ब्लीच हैं वो डर्माटोलॉजिकल टेस्टेड हैं, तो ये काफ़ी सही है आपकी स्किन के लिए, बहुत ज़्यादा कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं करेगा। अब मैं अपने फेस के एक साइड पे ये फैम की गोल्ड डस्ट ब्लीच अप्लाई करके दिखाऊंगी और दूसरे साइड पे मैं ये फैम की टर्मरिक और मिल्क ब्लीच अप्लाई करके दिखाऊंगी और उसके बाद में हम इन दोनों का ही डिफरेंस देखते हैं। सो चलो फटाफट से हम इसको अप्लाई कर लेते हैं। इस जार में हमको मिलती है bleach cream, उसके बाद में ये है हमारा एक्टिवेटर और उसके बाद में इसके साथ में ये स्पून भी दिया गया है कि आप इससे ब्लीच निकाल सकते हो और इसके साथ में एक्टिवेटर निकाल सकते हो। यहाँ पे क्वांटिटी भी दी दे रखी हुई होती है, आई थिंक नहीं दी हुई है, इसमें रहती है इसमें। और यहाँ पे आपको एक ये दिया हुआ रहता है कि आपको कैसे इसको यूज़ करना है। तो फेस पे कितना अमाउंट हमें एक्टिवेटर का यूज़ करना है वो भी यहाँ पे दिया हुआ है। तो ये दोनों ही ब्लीच मैंने रेडी कर लिया है। यहाँ पे हमारी टर्मरिक वाली ब्लीच है और ये यहाँ पे हमारी गोल्डन डस्ट वाली ब्लीच है। यस, अब दिखाई दिया, इसको भी पता चल गया कि इसको जाना किधर है। तो मैं अपने हाफ फेस पे गोल्डन डस्ट वाली लगाऊंगी एंड हाफ फेस पे ये टर्मरिक वाली लगाऊंगी। तो पहले मैं यहाँ पे अपने फेस पे टर्मरिक वाली यूज़ करने वाली हूँ। और बैकग्राउंड को प्लीज़, बैकग्राउंड साउंड को प्लीज़ इग्नोर कीजिएगा क्योंकि कहीं पे ड्रिल मशीन चल रही है तो उसका तो हम कुछ नहीं कर सकते।
अच्छा, ब्लीच यूज़ करते समय ना आपको काफ़ी सावधानियों का ध्यान रखना पड़ेगा। वैसे काफ़ी नहीं, एक दो सावधानियां हैं जिनका आपको ध्यान रखना पड़ेगा। ब्लीच को पंद्रह मिनट से ज़्यादा कभी भी ना अप्लाई करें, मतलब जब भी अप्लाई करें सिर्फ़ और सिर्फ पंद्रह मिनट के लिए अप्लाई करें। ऐसा नहीं है कि आपने इसको अप्लाई किया एंड आप फिर भूल गए और किसी काम में लग गए और काम में लग गए और फिर भूल गए आप, तो ऐसा आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। टाइम देख के आपको सिर्फ इसे पंद्रह मिनट के लिए यूज़ करना है। और दूसरी बात, जब भी आप ब्लीच यूज़ करें तो हमेशा ब्लीच को यूज़ करने में कम से कम पंद्रह दिन की गैपिंग तो ज़रूर आपको रखनी चाहिए। मतलब ये नहीं है कि आपने इसको एक दो दिन छोड़ के यूज़ कर लिया या फिर आपने इसको हफ्ते में दस दिन में यूज़ कर लिया, जी नहीं, आपको पंद्रह दिन का तो मैक्सिमम गैपिंग रखनी चाहिए। और पंद्रह दिन बीस दिन आप ऐसे गैपिंग रखें। अच्छा, जब मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ ना तो बैकग्राउंड से आपको साउंड आ रहा होगा, वो मेरे पड़ोस में आई थिंक कुछ हो रहा है, तो उसको प्लीज़ इग्नोर कीजिएगा। तो इतना आपको अपने फेस पे इस तरह से अप्लाई करना है।
सो, अब मैं मिलती हूँ आपको 15 मिनट्स के बाद में, जब तक कि हमारी स्किन पे अच्छे से ड्राई हो जाए। और इसकी जो आ, मतलब जो झार बोलते हैं ना, और तो मुझे नहीं पता क्या बोलते हैं, मतलब इसकी जो एक्टिवेटर जो है ना वो मेरी आँखों में लग रहा है तो इस वजह से मैं अपने इसको क्लोज़ करने वाली हूँ। तो 15 मिनट्स डन हो चुके हैं एंड अब मैं इसको रिमूव करूँगी। तो इसके साथ में मुझे ये स्पैचुला भी मिला था दोनों ही ब्लीच के साथ में। ये मैंने देखा बाद में। तो अब इसके साथ में मैं अपनी स्किन से ये इस ब्लीच को रिमूव करूँगी। लाइटिंग थोड़ी थोड़ी सी चेंज हो रही होगी क्योंकि ना अभी जो सनलाइट है ना वो थोड़ी सी आ जा रही है। तो इस वजह से लाइटिंग थोड़ी सी चेंज हो सकती है मे बी। तो इस साइड का मैंने ये जो टर्मरिक वाली ब्लीच थी, इधर का मैंने रिमूव कर दिया एंड आप देख सकते हो कि ये वाला हिस्सा कितना ज़्यादा क्लीन हो गया है। और अभी मैं जो है इस साइड का रिमूव करने वाली हूँ। अपने फेस को मैं पहले वॉश कर लेती हूँ एंड उसके बाद में आपसे मैं बात करती हूँ। मैं फेस को वॉश करने के आधे घंटे बाद आपसे मिल रही हूँ मतलब उस टाइम पे मुझे कुछ काम आ गया था। सो, आधे घंटे या सामने से मैं बताऊँ कि मुझे कैसा लग रहा है। तो मुझे इस साइड पे मतलब जहाँ पे मैंने gold bleach अप्लाई करी थी 24 कैरेट गोल्ड वाली तो वहाँ पे मुझे इस वाले फेस के अकॉर्डिंग थोड़ा सा ज़्यादा ग्लो लग रहा है। एंड अगर आप भी देखें ना तो इस वाले पार्ट को देखो और ये वाले पार्ट को देखो। ये वाले पार्ट को और इस वाले पार्ट को अगर आप देखोगे ना तो आपको थोड़ा सा ग्लोई लगेगा। और वहीं अगर आप ये वाला पार्ट देखोगे और ये पार्ट देखोगे तो बहुत ही सॉफ्ट एंड सटल सा ग्लो लगेगा। यानी कि अगर आ, किसी स्किन को टैन फ्री करने के बाद में जो स्किन होती है ना वो वाली स्किन आपको इस, इस साइड पे शो होगी। तो फेस वॉश करने के बाद में मुझे यही लगा कि जहाँ पे मैंने गोल्डन ब्लीच यूज़ करी थी वहाँ पे हल्का सा ग्लो थोड़ा सा ज़्यादा था अकॉर्डिंग टू टर्मरिक वाली क्रीम। बट अगर मैं अपनी बात करूँ कि मैं कौन सा ब्लीच यूज़ करती हूँ, वैसे मैं बहुत ज़्यादा ब्लीच नहीं यूज़ करती हूँ, मैं आपको पहले बता दूँ। ऐसा नहीं है कि मैं ब्लीच करती रहती हूँ हर पंद्रह दिन में, ऐसा नहीं है। तो मैं सिर्फ लास्ट टू टाइम से ब्लीच यूज़ कर रही हूँ। एक भी कुछ दिन पहले मेरी स्किन जो है ना बहुत ज़्यादा उस पर टैन हो गया था, तो उसके लिए मैंने ये जो ये फैम की टर्मरिक एंड मिल्क की सॉफ्ट ग्लो वाली ब्लीच है उसको मैंने यूज़ किया था। एंड लास्ट टाइम भी मैंने इसको ही यूज़ किया था, तो इस तो मुझे बहुत अच्छी लगी थी ये वाली ब्लीच। मुझे लगा था हाँ अब मैं इसी को यूज़ करूँगी हमेशा। बट आज जब मैं आपके लिए वीडियो क्रिएट करी थी ना तो मैंने ये वाली ये फैम की gold bleach यूज़ करी एंड इसका रिज़ल्ट भी ऑल्सो इसके
इससे ज़्यादा ही अच्छे हैं। तो नेक्स्ट टाइम मैं जब भी यूज़ करूँगी तो मैं ये फैम की gold bleach यूज़ करूँगी। अगर मैं आपको रेकमेंड करूँ ना तो अगर आप किसी शादी पार्टी में या किसी ऐसे फ़ंक्शन में जा रहे हैं ना तो आप ये गोल्ड वाली ब्लीच को यूज़ कर सकते हैं। वहीं अगर आपको डेली में सॉफ्ट सा लुक चाहिए, सॉफ्ट सा ग्लो अपनी स्किन पे चाहिए, टैन फ्री स्किन चाहिए, तो आप इस टर्मरिक वाली को यूज़ कर सकते हैं। मुझे तो जो जिसमें नेचुरल प्रोडक्ट्स होते हैं ना, वो वाले प्रोडक्ट्स बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं, तो मैं यही वाला ब्लीच यूज़ करती हूँ। और अगर आप चाहें तो आप दोनों ही यूज़ कर सकते हो बीच बीच में कभी कभी। पता चल गया होगा दोनों ब्लीच कैसे वर्क करती हैं। अगर आपको थोड़ा सा ज़्यादा ग्लो चाहिए तो ऑफकोर्स आप फैम की gold bleach को यूज़ कर सकते हैं। एंड अगर आपको टैनिंग फ्री स्किन चाहिए तो आप फैम की टर्मरिक एंड मिल्क ब्लीच को यूज़ कर सकते हैं। मैं टर्मरिक एंड मिल्क वाली को ज़्यादा यूज़ करती हूँ तो मुझे वो वाली ब्लीच पसंद है। गाइज आज के वीडियो में बस इतना ही। आई होप आपको मेरा ये वाला वीडियो अच्छा लगा होगा, और अगर आपको मेरा ये वाला वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो। ऑल्सो बेल बटन को भी ज़रूर हिट कर दीजिएगा जिससे कि आपको मेरे आने वाले वीडियोज़ की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके एंड आप सबसे पहले मेरे चैनल पे आ सको। तो अब मैं मिलती हूँ आपसे नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय एंड अपना बहुत सारा सा ध्यान रखिएगा।